बागवान साथियों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक ठाक होंगे। आज हम अपने रूट स्टॉक वाले ब्लॉक में neem cake पाउडर जो है डाल रहे हैं। ये जो है इको फ्रेंडली प्रोडक्ट है। इसमें ग्रोथ भी रहती है और जो है कंट्रोल करता है ये। डिजीज़ को भी कंट्रोल करता है। तो जिन ऑर्चर्ड में जो है बोर्ड की समस्या रहती है, रूट बोर्ड की समस्या रहती है, वहाँ पे यह काफ़ी कारगर साबित होता है ये। इस तरह से यह पाउडर फॉर्म में होता है। इसमें एक दुर्गंध जैसी हल्की रहती है, नीम और कड़वा रहता है ये। तो इसको हम अप्लाई करने जा रहे हैं। तो इसकी मात्रा जो है आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर इसको ज़्यादा भी डालेंगे, इसका कोई नुकसान नहीं है। और थोड़ी सी डाल के भी यह जो है अपना काम ज़रूर करेगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक तो जो हमारा मेन जो तना है, ये हमारा सुरक्षित रहना चाहिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके चारों तरफ़ जो इसको ऐसे फैला के डाल देंगे, ताकि कोई भी जो बोरड है, रिंग बोरर है, वो नज़दीक ना आए इस तने के। दूसरा, हम इसकी जड़ों में भी इस तरह से इसको फैला के मल्टीप्लाई करेंगे इस तरह से। एक दो दो मुट्ठी ज़्यादा इसमें आवश्यकता नहीं है। और फिर जो हल्का इसको ऐसे हम मिक्स कर देंगे ताकि कुछ ये मिट्टी में भी दबी रहे, कुछ ऊपर भी रहती है तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इससे जो है जो बोरर है वो इसकी दुर्गंध से जो है इसके नज़दीक नहीं आएगा। इको फ्रेंडली भी है और साथ में ये और साथ में ये ग्रोथ में भी काम करता है। तो बस ये हो गया। इस तरह से थोड़ा थोड़ा इसमें प्रति पौधा दो तीन तीन मुट्ठी भर डालें तो इससे जो है काफ़ी बेनिफिट आपको मिलेंगे। जो रूट रोट की समस्या है वो आपकी ख़त्म हो जाएगी। और एक साल नहीं, इसको आप कंटिन्यू यूज़ करें, इसके परिणाम बहुत अच्छे हैं। क्योंकि ये हमारा भी ये सन्नी, ये जो जितना भी एरिया दिख रहा है, यह सन्नी एरिया है। यहाँ रूट रोट की काफ़ी समस्या है। जब से हम इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं, neem cake पाउडर को, तब से जो है रूट बोरर की समस्या काफ़ी ख़त्म हो रही है।